नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं? आज क्या कर रहे हैं हम? शरारती बच्चों को नमस्ते क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम शरारती बच्चों की कहानी पढ़ रहे हैं। सॉरी सॉरी, शरारती बच्चे नहीं, शरारती बंदर की कहानी पढ़ रहे हैं। नटखट बंदर, पाठ तीन। हमने दो पार्ट पढ़ लिए, ओली पोली की कहानी भी पढ़ ली। आज हम नटखट बंदर की कहानी पढ़ रहे हैं। एक था बंदर। बंदर, हमने बंदर पे ये बिंदी डाली है। बिंदी की आवाज़ कैसी आ रही है? आधे न की जैसी। बंदर, ठीक है? अगर बिंदी नहीं लगाएँगे तो ब दर बदर बन जाएगा। बंदर बनाने के लिए ब के डंडे के ऊपर क्या लगानी पड़ती है? बिंदी। एक था बंदर, उसका नाम था बबुआ बबुआ। वह बड़ा नटखट था। बड़ा मीन्स बहुत ज़्यादा, नटखट मीन्स शरारती। सारा दिन शरारतें करना ही उसका काम था। स्कूल तो जाना नहीं, पढ़ाई तो करनी नहीं, तो सारा दिन क्या काम था? शरारतें करना। एक शरारत नहीं, प्लूरल शरारतें। कैसी शरारतें? वह कभी इस डाल से लटकता तो कभी उस डाल से, कभी वह किसी की चीज़ चीज़ झपट लेता। चीज़ में ज के नीचे बिंदी है, अगर हम बिंदी नहीं लगाएँगे तो बोलेंगे चीज़। चीज़ नहीं है, चीज़। जब ज के नीचे बिंदी लग जाती है तो उसकी आवाज़ ज से ज में बदल जाती है, चीज़। वापिस आए यहाँ पे। वह किसी की चीज़ झपट लेता तो कभी पेड़ों के फल तोड़ तोड़ कर इधर उधर फेंकता। फेंकता नहीं है, देखो फ है ये, फ नहीं है, फ होता तो नीचे बिंदी होती। फ और फ पे छोटी ए है, ए नहीं है, डबल मात्रा नहीं है, ठीक है। फे, बिंदी लगाने से बन गया फे, अगर बिंदी नहीं लगाएँगे तो बनेगा फेंकता। ये क्या है? फेंकता। स्पेलिंग्स लर्न करने हैं और फ भी नहीं बनाना इसको, इसको फ रहने देना, लिप्स को जोड़ के बोलना है फ। फेंकता मीन्स थ्रो करता। कभी वह किसी की चीज़ झपट लेता मीन्स स्नैच कर लेता, तो कभी पेड़ों के फल तोड़ तोड़ कर इधर उधर फेंकता। फेंकता समझ आ गया? थ्रो करता। एक दिन सड़क पर बबुआ को एक थैला मिला। थैला क्या होता है? बैग, जिसमें सब्ज़ी भी लाते हैं ना थैले में। उसमें एक आईना था। आ बड़ी ई ना, आईना। आईना क्या होता है? देखो आईना की स्पेलिंग आ बड़ी ई न, न को आ की मात्रा। आईना होता है दर्पण, शीशा, मिरर। दर्पण, द ये आधा र, ये प, ये ण, दर्पण। ये जो आधा र होता है, जिस भी व्यंजन के ऊपर लगता है, उससे पहले बोला जाता है। जैसे प के ऊपर लगा आधा र, इसको बोलेंगे प से पहले दर्पण। पूरा दर्पण नहीं बोलेंगे, र पूरा नहीं है, आधा है, इसलिए इसको जल्दी बोलेंगे दर्पण। समझ आ गई? और आधे र को जो ऊपर व्यंजन के लगता है, उसे रेफ कहते हैं। क्या कहते हैं? रेफ। उसमें एक आईना था, मीन्स शीशा था, मिरर था। बबुआ ने उलट पलट कर देखा। उलट पलट कर मीन्स कभी ऐसे कभी ऐसे, उलट पलट कर देखा। आईने में उसे एक बंदर दिखा। ये देखो, उसने आईना देखा, उसे आईने में क्या दिख रहा है? ये बंदर। तो क्या हुआ? वह डर गया, वह घबरा गया। यह क्या? क्या के बाद क्या लगा है? साइन ऑफ़ एक्सक्लेमेशन। ये मैंने आपको समझाया था। हैरान होके जब बोलते हैं यह क्या, ये दूसरा बंदर कौन? वो तो डर गया। उसने आईने में क्या देखा? उसको अपनी तस्वीर दिखी, लेकिन उसे तो नहीं पता था ना कि ये मिरर है, तो इसलिए वो घबरा गया। उसने आईना सामने से हटाया तो सामने का बंदर गायब हो गया। जब आईना हटा तो बंदर भी गायब हो गया। ऐसा उसने कई बार किया। अब वह समझ गया कि क को छोटी ई है, कि आईने में कोई दूसरा बंदर नहीं, बल्कि उसका अपना ही चेहरा है। ये देखिए, ये थैला, थैले में से निकला आईना, आईने में बंदर ने अपनी शक्ल देखी। कभी वो उसको आईने को पीछे करता, कभी आगे लाता, तो उसे समझ आ गई कि ये कोई दूसरा बंदर नहीं है, ये उसकी अपनी ही, अपना ही चेहरा है। अब हमने यहाँ ये शब्द पढ़ा ना, बल्कि, इसको बल्कि क्यों कहते हैं? ये देखो, ब आधा ल की आवाज तो आ रही है यहाँ पे, बल्कि, लेकिन हम क्या करेंगे? आधे ल से पहले छोटी ई की मात्रा लाएँगे। क्यों? क्योंकि आधे व्यंजन को जब भी लिखते हैं उसके बाद छोटी ई की मात्रा लगाने का नियम नहीं है। ये देखो, कंफ्यूजन होती है ना, यहाँ पे हम कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए एज ए रूल हम किसी भी आधे व्यंजन से पहले आधी जो बाद में लगने वाली मात्रा होती है छोटी ई की, उसको पहले ले आते हैं। बल की आवाज तो यही आएगी, लेकिन मात्रा कहाँ लगेगी? आधे व्यंजन से पहले। स्पेलिंग्स ये भी समझ आ गए। चलो अब आगे चलते हैं।
उसे क्या लगा कि बल्कि उसका अपना ही चेहरा है। उसने कुछ सोचा। मुस्कराया। मुस्कराया की स्पेलिंग हमने पिछली कहानी में भी पढ़े थे। ओली और पोली एक दूसरे को देखकर मुस्कराई। मुस्कराया। कुराया नहीं, कराया। फिर आईने को थैले में रख लिया और मस्ती से अकड़ कर चलने लगा। क्योंकि उसके दिमाग में एक शरारत आ गई थी। उसने मस्ती से मस्ती से चढ़ना में झूम झूम से अकड़ कर चलने लगा। हम्म जैसे उसको कोई पार हाथ में आ गई, कोई शक्ति आ गई हाथ में। एक दिन उसे भीमा भालू मिला। भालू भसे भालू भालू का नाम भीमा। भालू common noun Bhima proper noun पढ़ा था ना हमने इंग्लिश में। ऐसे ही बंदर का नाम बबुआ है। बंदर कॉमन नाउन बबुआ प्रॉपर नाउन क्योंकि वो किसी एक पर्टिकुलर बंदर का नाम है। तो एक दिन कौन मिला बबुआ को? भीमा भालू। भीमा ने बबुआ से कहा, तुम आजकल इतना अकड़ कर क्यों चलते हो? बबुआ डपटते हुए बोला, डपटते हुए मीन्स डांटते हुए बोला, तुझे क्या? मैं चाहे जैसे चलूँ चलूँ चंद्रबिंदु। तेरे जैसों को तो मैं अपने थैले में रखता हूँ। तभी वहाँ शेखू शेर आ गया। श से शेर, श से शेखू। आपको नाम याद करने में कितना इजी हो गया। ब से बंदर, ब से बबुआ, भ से भालू, भ से भीमा, श से शेर, श से शेखू। शेखू प्रॉपर नाउन शेर कॉमन नाउन कौन आ गया वहाँ पे? शेखू शेर। भीमा ने शेखू से कहा, महाराज, यह बड़ी अकड़ दिखा रहा है। शेखू ने दांत पीस कर बबुआ से पूछा, दांत पीस कर मीन्स गुस्से से दांत पीस कर क्यों रे बंदर, तुझे किस बात की अकड़ है? अगर मैं एक पंजा मार दूँ तो आसमान में नज़र आएगा। आसमान नहीं, आसमान। बबुआ बोला, जा जा, तेरे जैसों को तो मैं अपने थैले में रखता हूँ। अच्छा निकाल मेरे जैसा शेर अपने थैले में से। शेखू ने आँखें दिखाते हुए कहा। बबुआ ने अपना हाथ थैले में डाला और ज़ोर ज़ोर से बुद बुदाया। बुद बुदाया क्या होता है? बुद बुदाया मीन्स विस्पर्ड धीरे धीरे बोला। मुँह में जब बोलते हैं ना हम टीचर्स कहते हैं ना प्लीज़ टॉक इन विस्पर्स ऊँची आवाज़ में बातें नहीं करो। इस तरह वो भी अपने मुँह में बुद बुदाया ही whispered what did he whisper छू मंतर काली कलंतर, छू मंतर काली कलंतर, छू मंतर काली कलंतर, ऐसे जैसे कि कोई मंत्र बोल रहा हो और शेर को थैले से बाहर निकाल देगा। चलिए अब नेक्स्ट पेज पर। छू मंतर काली कलंतर, शेर आजा थैले से बाहर। यह कहकर उसने थैले में से आईना निकाला और झट से शेर के सामने कर दिया। शेर ने आईने में अपनी तस्वीर देखी तो थर थर कांपने लगा थर थर कांपने लगा, शिवरिंग होने लगी, इतनी ज़ोर से डर गया वो। उसने अपनी परछाई को दूसरा शेर समझा, परछाई बिंदी लगी है यहाँ। और मन में सोचा, यह बंदर खतरनाक है, मीन्स बड़ा भयानक है भाई, इससे तो डरना चाहिए, खतरनाक है। इससे मिलकर रहने में ही अपनी भलाई है। यानी अगर अपना भला चाहते हो तो भैया बबुआ से मिलकर रहो, इससे कोई पंगा मत लो। तब शेखू ने बंदर से कहा, अरे बंदर भाई, आप खूब मस्ती में घूमिए, भीमा तो मूर्ख है। मूर्ख मूर्ख के स्पेलिंग देखें, कैसे लिखा है मूर्ख? म को बड़ा ऊ आधा र ख, इस आधे र को क्या कहते हैं? रेफ, र से रेफ, र से राजा राजा आधा बन के सिर के ऊपर बैठता है, इसे कहते हैं रेफ। और ये ख से पहले बोलेंगे मूर्ख। अगर र पूरा होता तो हम बोलते मूर्ख मूर्ख मूर्ख, लेकिन ये क्या है? आधा र। क्या बोलेंगे? मूर्ख। समझ आ गया स्पेलिंग? मू, आधा र, जिसको हम रेफ कहते हैं, ख, मूर्ख। मूर्ख का क्या मतलब है? बेवकूफ़ है, इसको अक्ल नहीं है। वो कहता है, तुम अपनी मस्ती में घूमो, भीमा तो मूर्ख है, अगर मेरी ज़रूरत पड़े तो बताना, मैं तुरंत हाजिर हो जाऊँगा। हाजिर मीन्स उपस्थित हो जाऊँगा, प्रेजेंट हो जाऊँगा। मीन्स तुम मुझे बुलाना, शेखू, मैं कहूँगा यस सर, हाजिर, प्रेजेंट, जैसे बच्चे अटेंडेंस के टाइम बोलते हैं ना, कहता भैया मैं उसी समय हाजिर हो जाऊँगा। अच्छा भाई नमस्ते। बबुआ अब शान से जंगल में घूमने लगा। एक दिन की बात है, बबुआ अपनी अकड़ में घूम रहा था कि कुछ शिकारी कुत्तों ने उसे दौड़ा लिया। दौड़ा लिया मीन्स उसके पीछे भागे। ये देखो, ये शेर गया, भीमा गया, बंदर खुश, लेकिन उसकी खुशी ज़्यादा दिन नहीं चली। एक दिन क्या हुआ, शिकारी कुत्तों ने उसको दौड़ा लिया, वो आगे आगे दौड़ा और कुत्ते उसके पीछे पीछे। बबुआ जान बचाने के लिए भागा, थैला हाथ से छूट गया और आईना गिरकर चकनाचूर हो गया। चकनाचूर क्या होता है? ये देखो पिक्चर में, नीचे देखो, ये है थैला थैला गिरा, ये आईना था शीशा, ये टूट के टुकड़े टुकड़े हो गया। कितने टुकड़े हो गए ना इसके? जब कोई चीज़ टुकड़े टुकड़े हो जाती है, उसको कहते हैं चकना चूर। अब वापस चलें ऊपर। आईना गिरकर चकनाचूर हो गया। अब वो टूट गया तो उसमें से क्या दिखेगा? कुछ नहीं ना। तुरंत वह पेड़ पर चढ़ गया। तुरंत मीन्स उसी समय। चढ़। चढ़ में अगर हम बिंदी नहीं लगाएँगे तो क्या बनेगा? ढ, ढक्कन, चढ़। लेकिन हमने क्या लगाना है इसके नीचे? बिंदी। चढ़। पेड़ पर चढ़ गया। तमाशा देखने सारे जानवर इकट्ठे हो गए। इकट्ठे के स्पेलिंग समझते हैं। इकट्ठे। इसमें मैंने ट को आधा बोला है, ध्यान से सुनो। इकट्ठे नहीं बोला, इकट्ठे, ट को रोक लिया। ये आधा ट है। जब गोलाई वाले जितने भी वर्ण होते हैं ना, उनके नीचे आधा करने के लिए उसको ऐसे तोड़ते नहीं है। ट को क्या तोड़ेंगे? नहीं तोड़ सकते ना, इसको भी नहीं तोड़ सकते, तो इसके नीचे हलंत लगा देते हैं। ट के नीचे ठ गोलाई वाला है, इसको आधा करना हो तो भी हलंत लगा देते हैं। और क्या है? ड डमरू, इसको आधा करना है तो भी क्या लगाएँगे? हलंत। इसको क्या कहते हैं? हलंत। जैसे हमने लिखना है लड्डू, दोनों ड पूरे नहीं है, लड्डू, जो आधा ड मैंने रोक लिया उसको कैसे शो करते हैं? हलंत लगा के। इकट्ठे, ट को आधा रोक लिया, आधे बनाने के लिए उसे हलंत लगाया। यहां भी देखो हलंत लगा हुआ है ना। इकट्ठे, तमाशा देखने सारे जानवर इकट्ठे हो गए। अब बंदर की असलियत सबको पता चल गई। असलियत मीन्स रियलिटी, कि वो कोई जादू वादू नहीं है, उसके थैले में कुछ नहीं है, उसकी रियलिटी पता चल गई सबको। जब सबने देखा कि टूट आईना टूट गया तो क्या हुआ? बबुआ बंदर की सारी अकड़ भी गायब हो गई, छूमंतर हो गई। अब किस चीज के लिए अकड़ता वो? उसके पास आईना ही नहीं था। इस कहानी से हमने क्या शिक्षा ली? कि हमें कभी झूठ का सहारा नहीं लेना चाहिए, कभी गलत बात नहीं करनी चाहिए, सच्चाई से ही जीवन जीना चाहिए, क्योंकि झूठ ज्यादा दिन नहीं चलता। तो अगर हमें कभी ऐसी शरारत सूझे जिसमें हमें झूठ बोलना पड़े और बाद में हमारी इंसल्ट हो, ऐसा कोई काम हम नहीं करेंगे ना, ठीक है? तो इस कहानी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। इस कहानी को आपने भी पढ़ना है और मेरिट बॉक्स में एनिमेटेड स्टोरी को भी एंजॉय करना है। इसका अभ्यास कार्य हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। तब तक के लिए बाय, नमस्ते।